नमस्कार स्वादिस्ट खाना बाय अनीता जैन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैकरोनी बना रहे हैं चलिए रैच्पी शुरू करते हैं यह मैंने एक बाउल बड़ा बाउल मैने मैकरोनी बॉयल कर लिया है और यह कैपसी कम एक मिल्प गाजर है कैरत्अ अर एक पुट्टे के मैने दाने स्विट कोन यह स्पिमिच पाळक और यह टोमेटो टोमाटक लिया है चुप लिया मैने इंट सबको और यू values जोम हाज पास्ता को दूश जिससे की ऑईल कम यूज होए हमारा बतन रखा है एक टेवल स्टूल मैंने कवार दाला और किसी मेश में राई डालगे फस्ट इंट लो गष्टेवगे अलूदी जाउ शुटा प्टेवगे तेस्ट आपगे अजियोगा हर्का कि अर्टेव में इसे आपगे एक अजियोगा हर्का वाज़का ने कर देज देख एका यह जाने जावैगे अर लराट? ंजआ नेंहें रुड़ाओ ये एके लändern मन्नतो आपरागा था प्राग निए ताल कि प्राइब निए प्राइब जो तेबर स्कूल पास्ता तो, वाइब पास्ता तो सभी, लेकिन आपने से मैकरोनी में यूज़ करें, इसका हल्का साल्स को गरम हो जाएगा, जब ये मैकरोनी डालेंगे, इसमें उबाल आगया है, जो कि हमारी सारी सब्जी अच्छे प्रेश सोते हो गई है, अब हम, जो कि कितना भग्या लग रहा है, ये देखे, थुड़ी काली मील की में डाल जीओ, तुड़ा काला नमक, फ़्रका सब्जार वाइप नमक, आपने मैकरोनी तो बहुत बनाई होगी, ये मैकरोनी मैं नई स्टाइल में वाइप पास्ता सोस के साथ बना रही हूँ, जो कि बहुत टेस्टी है, जो मैं अक्तर बच्चों के लिए बनाती हूँ तो आज मैं यह र्यास्टी आपके साथ ही शेयर कर रही हूँ देखो मैंने इसमें कितनी ध्ली साई सब्जियां डाली है हर प्रतार की सब्जी है कि खाली सुझी है मैदा ना जाके बच्चों के अब इसमें लास्ट में थोड़ा नीबू डाली हो जिससे की अच्छा प्लेवर आ जाए काला नमा काली मेरा चोर ते थोड़ा सा लास्ट में नीबू डाली है और इसका प्लेवर यह सुझी का ही मक्रोमी है हमारी सुझी मेकरोनी विद वाइट पास्टा सोस के साथ आज जुने बनाई है यह बहुत ही टेस्टी है यह आप लंच, पीनर, स्नेक्स किसी भी मत्की से बना के खा सकते हों जगपट बनने वाली रेस्पी है, अब आप भी से बनाए, खाये और हमें बताएए यह आपको कैसी लगी है